Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 11 मार्च से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बनती हैं सारे इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि हाल ही में मनाया गया मेदराम जात्रा त्यौहार किस जनजाति से संबंधित है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है जो मेदरा जात्रा त्यौहार है किस जनजाति से संबंधित है। कोया जनजाति इसका करेक्ट आंसर होगा। मुख्यतः पाई जाती है आपकी तमिलनाडु में। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की current affairs की। पहला अपडेट आपके सामने है, मिशन इंद्रधनुष 4.0 के तहत कोविड नाइन्टीन संक्रमण के खिलाफ सफल टीकाकरण के अलावा ninety five, ninety point five प्रतिशत टीकाकरण हासिल करने वाला जो देश का एकमात्र राज्य बन गया है वो कौन सा है? तो करेक्ट आंसर होगा ओडिशा। कौन सा? ओडिशा। देखिएगा यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ जो सफल टीकाकरण है इसके अलावा 90.5% टीकाकरण का जो टारगेट है वो हासिल करने वाला ये पहला राज्य बन गया है देश का मिशन इंद्रधनुष 4.0 के तहत। कौन सा? ओडिशा। देखिएगा यहाँ पर मिशन फोर इंद्रधनुष की बात हुई है, इसका जो 4.0 जो एडिशन है वो यहाँ पर अभी रिसेंटली शुरू किया गया था, जिसका उद्देश्य था कि जो नियमित टीकाकरण है, जो नियमित टीकाकरण सेवाएं हैं वो बिना टीकाकरण वाले और जो आंशिक रूप से टीकाकरण वाले जो बच्चे एवं जो गर्भवती महिलाएं हैं उन तक उनकी जो टीकाकरण है उसकी पहुंच को आसान बनाना इसका मुख्य उद्देश्य था। इन अभियान में, इस अभियान में 2 वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनको शामिल किया गया है इंद्रधनुष 4.0 के अंदर। यहाँ पर देखिएगा, अगर बात करते हैं कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण नियमित टीकाकरण की जो गति है वो धीमी हो चुकी है, लेकिन सघन मिशन इंद्रधनुष 4.0 इस अंतराल को कम करने और सार्वभौमिक टीकाकरण की दिशा में स्थायी लाभ प्रदान करने में काफ़ी योगदान दे रहा है। ठीक है, तो इसको अभी यहाँ पर देखिएगा जो 3 चरणों में इसको 416 जिलों में जो है आयोजित किया जा रहा है मिशन इंद्रधनुष 4.0। तो आपको ये तो पता चल गया कि मिशन इंद्रधनुष 4.0 किस लिए लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो जहाँ तक जो मतलब कि कोविड टीकाकरण के जो पहुँच आ, मतलब कि पॉसिबल नहीं है वहाँ तक पहुँच को सुलभ बनाने के लिए इसको शुरू किया गया था। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, शिक्षा मंत्रालय और किसके सहयोग से कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव अभियान लॉन्च किया गया है। हाल ही केंद्र सरकार ने जो यहाँ पर यूनिसेफ है, कौन सा यूनिसेफ, इसके साथ मिलकर जो है यहाँ पर जो शिक्षा, जो केंद्र का शिक्षा मंत्रालय, इसने यहाँ पर ये कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव शुरू किया है।
इसकी बात करते हैं तो देखिएगा अभियान का उद्देश्य क्या है। इस कन्या प्रवेश यहाँ पर जो अभियान है इसका यहाँ पर देखिएगा उद्देश्य क्या है, जिसका नाम है कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव। इसका उद्देश्य है 11 से और 14 वर्ष की आयु की स्कूल न जाने वाली किशोरियों को शिक्षा प्रणाली में वापस लाना। देखिएगा 11 वर्ष से 14 वर्ष की जो लड़कियां, जो बालिकाएं हैं, जिन्होंने बीच में अपना स्कूल छोड़ दिया है, उनको फिर से एक बार जो है स्कूल से कनेक्ट करने के मकसद से इस अभियान को शुरू किया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है। किशोर योजनाओं, किशोर लड़कियों के लिए योजना जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और जो यहाँ पर राष्ट्रीय शिक्षा नीति है इसके आधार पर स्कूल न जाने वाली जो लड़कियाँ हैं उनके लिए एक संपूर्ण प्रणाली पर ये कार्य करना है इसका उद्देश्य, ठीक है। इसके बाद में देखिएगा अगला अपडेट देखते हैं अपना। संस्कृति मंत्रालय और किस मंत्रालय ने हाल ही में अखिल भारतीय कार्यक्रम जरोखा का आयोजन किया है? तो ये किया गया है संस्कृति मंत्रालय और कपड़ा मंत्रालय के सहयोग से हाल ही जरोखा नाम का जो एक कार्यक्रम है, अखिल भारतीय कार्यक्रम, इसको लॉन्च किया गया है। यहाँ पर देखिएगा जो संस्कृति मंत्रालय और कपड़ा मंत्रालय है, इन्होंने पारंपरिक भारतीय हस्तशिल्प करघा और जो कला और जो संस्कृति है इसका जश्न मनाने के लिए ये जरोखा भारतीय हस्तशिल्प करघा कला और यहाँ संस्कृति का जो संग्रह है इस नाम से एक कार्यक्रम का आयोजन किया है। ये आपको ध्यान रखना, ठीक है। इसका जो पहला कार्यक्रम है वो भोपाल मध्य प्रदेश के जो कमला रानी कमलापति रेलवे स्टेशन है वहाँ पर आयोजित किया गया है, जो 8 मार्च को महिला अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस था उस दौरान, ठीक है। उसके बाद में देखिएगा अगला अपडेट है, किस राज्य सरकार ने पाल ददवाव नरसंहार के 100 साल पूरे कर लिए हैं? तो गुजरात आपका सही आंसर होगा। देखिए यहाँ पर जो है पाल ददगांव नरसंहार का जो हाल ही में 100 साल पूरे हुए हैं, यहाँ पर गुजरात जो है अपने जो जो शहीद हुए थे उनको यहाँ पर इस दिन को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है। यहाँ पर देखिएगा अगर बात करते हैं पाल दादवाव हत्याकांड की, थोड़ा सा डिटेल्स में जान लेते हैं यहाँ से। देखिएगा पाल दादवाव हत्याकांड है क्या। 7 मार्च 1922 की बात है, जब साबरकांठा जिले के पाल चितरिया और ददवाव गांव में हुआ था, जो उस समय इधर राज्य जो अब गुजरात का हिस्सा है, ठीक है, वहाँ पर ये हुआ था। कब हुआ था? 7 मार्च 1922 को ये यहाँ पर हुआ था पाल दादवाव पाल दादवाव हत्याकांड, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा उस दिन जो है आमलकी एकादशी थी, जो आदिवासियों का एक प्रमुख त्यौहार था, जो होली से ठीक पहले मनाया जाता है, ठीक है। तो अभी प्रेजेंट के आसपास ही जो है इसको मनाया जाता है। और यहाँ पर देखिएगा जो मोतीलाल तेजावत है, इनके नेतृत्व में एक ही आंदोलन के हिस्से के रूप में पाल ददवाव और चितरिया के जो ग्रामीण वारिस हैं वो नदी के तट पर एकत्रित हुए थे। उस टाइम पे क्या था कि जो तेजावत था, जिनके नेतृत्व में ये लोग यहाँ पर इकट्ठा हुए थे, उनकी उनकी तलाश में ब्रिटिश अर्धसैनिक बल जो है लगा हुआ था और उन्होंने इस सभा के बारे में सुना और वहाँ पर पहुँचे। उसके बाद में जो है अंधाधुंध गोलियाँ चलाई। जो ते, तेजा तेजावत थे, इनके नेतृत्व में लगभग 200 भीलों ने अपने धनुष बाण से जो है यहाँ पर प्रहार किया, लेकिन जो अंग्रेज थे उन पर अंधाधुंध गोलियां चलाए थे। गोलियां चलाने के कारण जो है यहाँ पर लगभग 1000 आदिवासी जो भील हैं उनको गोलियों से भून दिया गया था। तो इसको यहाँ पर हाल ही जो जलियांवाला हत्याकांड है, जलियांवाला बाग हत्याकांड, उससे भी एक मतलब कि दयनीय घटना बताया गया था, ठीक है। तो ये कहाँ पर हुआ था, किस लिए हुआ था, किसके नेतृत्व में हुआ था, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2022 के उपलक्ष्य में भारत का पहला जो 100% महिला स्वामित्व वाला औद्योगिक पार्क है वो किस शहर में खोला गया है? तो ये खोला गया आपका हैदराबाद में। 100% महिला स्वामित्व वाला जो औद्योगिक पार्क है आपका हैदराबाद में खोला गया है, ठीक है। उसके बाद में देखिएगा, भारत में शयन मुद्रा में भगवान बुद्ध की जो सबसे बड़ी मूर्ति है वो किस राज्य में बन रही है? शयन मुद्रा में जो भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्ति है वो बिहार में बन रही है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस फोटो में, यहाँ देखिएगा ये दुनिया की सबसे लंबी शयन मुद्रा की मूर्ति है जो बिहार के जो गया जिले के जो बोध गया है वहीं पर ये भगवान बुद्ध की सबसे लंबी मूर्ति बनाई जा रही है। 100 फीट लंबी ये मूर्ति जो बोध गया के प्रखंड कार्यालय है उसके ठीक पीछे एक संस्था में बनाई जा रही है, जिसमें यहाँ पर भगवान बुद्ध के इस प्रतिमा को महापरिनिर्वाण मुद्रा शयन मुद्रा के रूप में बनाया जा रहा है। नेक्स्ट देखिएगा, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल का जो स्थापना दिवस है यानी कि C I S F rising day, वो किस दिन को मनाया जाता है? ये हाल ही मनाया गया है 10 मार्च को। कब मनाया गया है? 10 मार्च को सी I S F ने अपना जो है स्थापना दिवस मनाया है। नेक्स्ट है, यहाँ पर अगर इसकी स्थापना की बात करें तो देखिएगा इसकी स्थापना हुई थी 1969 में और ये गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। ये केंद्रीय सुरक्षा औद्योगिक सुरक्षा बल जो है ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, जो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F अधिनियम 1968 इसके तहत ही इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट देखिएगा, भारत के तेज गेंदबाज जिन्होंने घरेलू क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। करेक्ट आंसर होगा एस श्रीसंत ने। एस श्रीसंत ने हाल ही क्रिकेट के सभी प्रारूपों से एक संन्यास की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट देखिएगा, हर साल मार्च के दूसरे गुरुवार को कौन सा दिवस मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा ये मनाया जाता है आपका विश्व किडनी दिवस। विश्व किडनी डे जो है ये आपका हर साल मार्च के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है। हाल ही में भी ये मनाया गया है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, अति विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित प्रसन्न जिनको भारतीय वायुसेना अकादमी का कमांडेंट बनाया गया है। तो भारतीय वायुसेना अकादमी का जो नया कमांडेंट है वो कौन बना है? एयर मार्शल बी चंद्रशेखर को चुना गया है। किसको? एयर मार्शल बी चंद्रशेखर को चुना गया है, जो कि अति विशिष्ट सेवा मेडल से भी सम्मानित है।
उसके बाद में देखिएगा, अब बात करते हैं जो आज की क्विज है आपके लिए, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। देखिए क्वेश्चन है कि भारत सरकार ने किसके साथ मिलकर एक रिवार्ड परियोजना के लिए 115 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। जो भी करेक्ट आंसर है आपको लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस, ये थी आज की current affairs. उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा वीडियो को। आज के इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।